हर हर महादेव देखिए हमारे पास मैं देहरा दून से आधित्य शत्री वरात्य हैं शवनक गोत्र है इन्होंने बहुत सुन्दर प्रश्न किया हुआ है ये कह रहे हैं कि आचार जी शिव महारात्री आने वाली है तो इससे पहले ही आप हमारे उत्तर को देदे में तो अतिक्रिपा होगी शिवरात्री में कैसे पूजन करना चाहिए जागरण का क्या महत्तो है और ऐसी क्या विधी है जिसको करने से भगवान शंकर प्रसन्द हो जाते है तता शास्त्रों में मुख्य रूप से यही पूछ रहे हैं कि शास्त्रों में शिवरात्री के वरत की बिधी क्या है देखिए शिवरात्री के वरत की बड़ी महिमा है स्वयम भगवान शंकर ने स्वयम शिरी हरी भगवान विश्नु को शिवरात्री के वरत की महिमा बतलाई है श्री शिव महापुरान में और उसके अंतरगत उन्होंने कहा है कि इस व्रत को करने के चारों वरन ही अधिकारी है सब ब्राह्मन से लेकर के आचांडाल परियंत सब इस व्रत को कर सकते हैं और करना चाहिए बिधी है देखिए शिवरात्र ब्रतम नाम सर्वपाप प्रणाशनम आचांडाल मनुष्यानाम भोक्ति मुक्ति प्रदायकम तो ये ब्रत जो है नित्य और काम ये दोनों ही है नित्य इसलिए है जो नित्य करते हैं प्रतिमाशिक करते हैं या प्रतिवाशिक करते हैं तो उनके लिए नित्य है कोई विशेश कामना से करता है तो उनके लिए काम में है अनित्या न करने पर दोश है ही। शिवराट्त्री का ब्रत कोई कैँ हम दो भैश्जणव हैं हम आमुक हैं हम आमुक देवता के उपासक हैं, हम नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। ब्रामर से लेकर के चांडाल परियंत प्रत्य एक मनुश्य मात्र को माता वेनों को सभी को शिवरात्री व्रत करना चाहिए अन्यथा पातक लगता है ठीक है इसलिए ये व्रत अवश्य करना है एक बात और हर मास में शिवरात्री होती है मने हर महिने के कृष्ण पक्ष की चतुर दसी में जिस दिन चतुर दसी अर्ध रात्री या प्रदोश व्यापिनियों या उभय व्यापिनियों तो उस दिन ये महाश्रिवरात्री या महाश्रिवरात्री व्रत किया जाता है तो रात्री में जागरण पूर्वक भगवान शंकर के लिए वरत को रखना इसलिए इसको शिवरात्री कहते हैं शिवजी की प्रसंदता के लिए रात्री में पूजन किया जाए जागरण किया जाए वरत को किया जाए विधान को किया जाए इसलिए ये शिवरात्री है और फिर ये महाशिवरात्री है ये जो फालगुन कृष्णा चत्रदशी क्योंकि इशान सहिता में ऐसा वर्णन आया है कि शिवरलिंग तयोब हूता कोट सूर्य समप्रभा तो इस शिवरात्री में जो भगवान शंकर का महाशिवलिंग था वो प्रादुर भूत हुगा था भगवान ब्रह्मा और भगवान श्रियरी विश्णु के सनमुक तो इसलिए ये महाशिवरात्री है शिवरात्री में यदि त्रयोदशी चत्रदशी और अमावस्या का इस पर्ष्ण हो जाता है। तो वह त्रिस प्रिशा कहीं जाती है, अन्यता प्रदोशकाल में सायंकाल को हो और अर्धरात्र व्यापिनी चत्रदशी हो तो उसी दिन ये व्रत किया जाता है और पूरे दिन ही इस व्रत का पूजन और विधान नाम जब ये सब है विशेश करके रात्री की महिमा जादा है और ये रविवार में हो या मंगलवार के दिन ये श्रिवरात्री पड़े तो उसकी महिमा और जादा बढ़ जाती है वैसे हमारे जो व्रत की पारणा होती है ज्यान देना उनके ये नियम है कि तिथियंते पारणा व्रतांते पारणा या तिथि भांते चपारणा यह ब्रत के विजान को ब्रत पूर्ण हो जाए उसके बाद पारना करना मन उस ब्रत को पूर्ण करना या वो जो तिथी में आपने ब्रत किया है वो तिथी पूर्ण हो जाए वो भांते वा पारना या वो नक्षत्र पूर्ण हो जाए जिसमें आपने ब्रत किया है तो उसके बात पारना होती, लेकिन ऐसा शिवरात्री में नहीं है, क्योंकि जैसे शिवरात्री निशिथभव्यापनी है, प्रदोशभव्यापनी है, मारे सायंकाल को प्रार्म हो गए तो उसी दिन रहा जाएगा, वहले ही पूरे दिन त्रहोदशी थी, इसी बार ऐसा ही है, 18 तारीको शिवरात्री है तो प्रातायकाल से तयो दसी है और सायंकाल को चत्रदशी आ जाएगी और पूरी रात चत्रदशी रहेगी और दूसरे दिन भी चत्रदशी है तो तिथी तो पूर्ण दूसरे दिन शाम को होगी तो पार्णा कब करें प्राय ऐसा होता ही है लगबक ऐसा होता तो देखिए शिवरात्री की पारणा के दिशाय में कह रहे हैं यद जब शिवरात्री का व्रत निरने और पारणा निरने थोड़ा कठिन है बहुत जो है शास्त्रों में विविन प्रकार किमत मतांतरों को देखर के दर्म सिंदु निरने सिंदु इत्याज में सुस्पष्ट किया गया है उसी का एक सार रूप में एक संशिप्ट बिवरण बतलाता हूं निकलने के वाद संगवकाल मैं पारणा कर लेनी चाहिए ऐसी विवस्ता होने पाई एक दिन पहले ब्रत किया शिवरात्री जिस दिन है और ब्रत करके रात्री में जागन किया दूसरे दिन इसनान करके फिर शिवजी का पूजन करके फिर बगवान को भोग लगा करके फिर ब्रत की पारना कर लेनी चाहिए चाहिए वो तिथी समाप्त हो या नहों तिथी मद्धे तिथी के मद्ध में ही शिवरात्री की बृत की पारणा होती है यह जो इस बृत में विशेश है रात्री में यह जो है भगवाण शंकर का पूजन करना अपने अधिकारा अनुसार कोई शासह शुदध प्रतिष्टित शिवलिंग पर या अपने अधिकारा अनुसार पार्ध्यु लिंग पर मिट्टी के द्वारा बनाए गए शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए, चारों प्रहरों में, सायंकाल को प्रदोशकान में, फिर दूसरे प्रहर में, तो जो भी तीसरे में, चौथे में, सुबह तक प्राता काल, सुरुदै से पहले तक ये पूजन चलता है, तो पूजन का बड़ा माहाद में, शिवजी को मिट्टी के बना करके, उनको अपने इस्थिति, आधिकार अनुसार प्रतिष्ठा करके, और फिर उनका पूजन करना, फिर उनका विसर्जन भी कर देना, आवाहन से ले करके, ध्यान आवाहन से ले करके, विसर्जन परियंद, कम से कम, गं चारों प्रहरों में हो जाना चाहिए तो चार शिवलिंग बनें अगर मिटीके भी बनाते हैं एक एक शिवलिंग भी बनाते हैं और जो पाठ कर सकते हैं पाठ में अधिकार है जिनको वेदों का अधिकार है वेदों के पाठ कर सकते हैं वो रुद्र इकाजशनी सडंग या भगवान का नाम जब भी और भगवान को अविशे जलाविशेग पूर्वक यह सब करना चाहिए फिर दुत्री ये पैर में फिर इसी प्रकार जो मन में कामना हो वो संकल्प पूर्वक भी आप कर सकते हैं तो वो कामना भी पूर्ण होती है जिस भी गामना से भगवानने का हुआ है स्वयम भगवान श्री हरी विश्णूँसे कि जो मेरे श्रिवराती ब्रत को करते हैं मेरे पास ऐसा कोई भी संभार नहीं है वो श्रिवराती को करने वाले को में न दे सकते। अर्तार्शिवरात्री का बिदी पूरवक ब्रत करने वाले को जो चाहता है वो प्राप्त हो जाता है बगवान शंकर की किर्पा से तो वो नियम पूर्वक यह विदी बतला रहा है कि प्रदोशकाल में सायंकाल को सूर्यस्त के बाद बस सब्सम्मार को रख करके बैठ लिया है और बगवान शंकर जी का लिंग निर्मान करके फिर उनका पूजन किया जाए और ब्रत के निमित फिर जब किया जाए नाम जब शिब जी पर धारा करण किया जाए फिर इसी प्रकार चारों प्रहरों में यह किया जाए प्राता काल में प्रिश्णान करके और फिर शिब जी का पूजन करके प्रातना करके और ब्रत को पूर्ण किया जाए यह ब्रत है देखिए शिब जी के ब्रत की एक संशिप्त में द रात्री भर बैठा रहा तो उसके जो पानी रखाता वो जल भी बिल ब्रक्ष से नीचे शिविलिंग था तो उसपर गिर गिया पते बिल पत्र के टूट कर के उसके नचाने पर भी शिवजी के उपर चड़ गए और रात्री भर जागता रहा तो ये परोक्ष में अनिच्छा पूर्वक किसी दूसरे कारे के व्याज से जो भगवाई शिव का आर्चन होगा तो उसी शिवा आर्चन के फलस्वरुप उसकी सद्गती हो गई और दूसरा व्यक्ती कोई शिवजी की पूजा करने वाला ताहत उसकी चोरी के निमित वो रातवर जागता रहा तो उसकी भी सद्गती हो गई तो रात्री में जागरण और शिवजी का पूज़र और जलाविशे ये कृत्ति बड़े ही महत्वपूर्ण हैं तो इस तरीके से शिवरात्री का बृत करना चाहिए माशिक शिवरात्री का भी ब्रत प्रत्य एक महिने में किष्ण पक्ष की चत्रोदसी को ब्रत करने का भी बड़ा महात्मय है बहुत फल लिखा हुआ है जो इच्छा करे उसकी पूर्ती होती है और इन व्रतों की चाहे हो जो वार्षे करता है प्रत्य एक मास्य व्रात्री को ही करता है एक वर्ष में ही करता है या प्रतियक मास में करता है तो इन सबकी बृत की उद्यापन की विधी भी भगवान शंकर नहिशे पुरान में बतलाई है तो विधी पूर्वक इनका उद्यापन 14 वर्षवाद कम से कम 14 वर्षवाद कर लेना चाहिए और जो भी बृत का उद्यापन होता है सबके बृत का उद्यापन करना परमावश्यक है उद्यापन माने उद्यापन का उद्देश यही होता है कि हमने जो भी बृत किये हैं इसके अंदर गत जो भी कुछ नियूनता हो तुर्टी हो वो पूर्ण हो जाए और देवता की पसंदता प्राप्त हो और बृत को पूर्ण फल युक्त हमें उसका लाव हो बृत का संपूर्ण फल प्राप्ति के निमित उद्यापन किया जाता है दूसरी बाद उद्यापन में ये भी बोला जाता है कि ये तो संस्कृत के संकल्प मैं आपको समुझ में नहीं है इसलिए मैं हिंदी भी मितला रहा हूँ आज कि जो भी मैंने ब्रत किये हैं आचरितस्या और आचरिश्यमान से और मेरे द्वारा जो भी ब्रत किये जाएंगे यदि आपने जो ब्रत किये हैं और आप उद्यापन कर रहे हैं या कर रहे हैं आप चाहते हैं या चाहते हैं कि हम इस ब्रत को और भी आगे करें तो ये संकल्ब उद्यापन में बोलना पड़ागा कि मेरे द्वारा जो भी ब्रत किये गए हैं तदा आगे जो भी किये जाएंगे उन सब का संपूर्ण प्राप्त हो और उस देवता की जिसके निमित किये गए हैं उसकी किर्पा प्राप्त हो उनकी नियूनता का पूर्ण हो इस निमित ये उद्यापन मैं करूंगा ये संकल्ब किया जाएं अगर वो जो भी कर लिये अब नहीं करना है तो मया चलिता स्या मेरे द्वारा किये गए ब्रतों का संपूनपल प्राप्त हो देवता की प्रसंदता प्राप्त हो तो कई लोगों को ये नहीं पता है कि शिवरात्री ब्रत का भी उद्यापन होता है क्या हाँ हर ब्रत का उद्यापन होता है अपनी शक्ति और सामर्थ्यानु साथ ठीक है तो इनकी विधीतों वो कर्मकांड में ग्रंथों में आपको मिलेगी देखने के लिए तो वहां देख सकते हैं अपने आचार पुरोहित से आप पूछ सकते हैं और जिन आचार पुरोहितों को भी कुछ पूछना हो तो वे भी प्रशनों को करके या हमसे सीख सकते हैं परं सकते हैं देख सकते हैं भृत उद्द्यापन तो इस प्रकार शिवरात्त्री के व्रत रीकरना है अभशेक करना एं जागण करना एं और पूजन करना है अर अर महादेव